हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि jkbopee की ओर से एक नोटिफिकेशन निकाला गया है। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन नंबर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर नीचे डेट भी आप देख सकते हैं। और इस नोटिफिकेशन में दोस्तों jkbopee की ओर से यहाँ पर जो दोस्तों कोर्सेज होते हैं, नीट पीजी कोर्सेज हो गए, एमडी हो गया, एमएस हो गया, पीजीडी हो गया और एमडीएस कोर्सेज जो रहते हैं दोस्तों, तो उसकी एडमिशन के रिगार्डिंग में इन्होंने यहाँ पर online choice filling की डेट यहाँ पर बताई है इस नोटिफिकेशन में। और इन्होंने क्या क्या इसमें नोटिफिकेशन में लिखा है दोस्तों, मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगा, समझाऊंगा दोस्तों, आप निश्चिंत रहें। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा है, बोर्ड ने ऐसा कहा है दोस्तों इस नोटिफिकेशन में कि जो इन्होंने नोटिफिकेशन निकाली थी जिसका नंबर यहाँ पर दिया है और डेट भी यहाँ पर दी है 25/7/2023, तो इस नोटिफिकेशन में बोर्ड ने दोस्तों एक प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकाली थी। ये, ये जो हमारे पास एमडी कोर्सेज हो गए, एमएस, पीजीडी और एमडीएस कोर्सेज जो होते हैं, इसके रिगार्डिंग में बोर्ड ने प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकाली थी, ठीक है। और बोर्ड ने कहा था दोस्तों कि ये जो मेरिट लिस्ट हमने निकाली है इस नोटिफिकेशन के अंदर, उसमें अगर आपको लगता है कि कोई आ, मतलब ऑब्जेक्शंस होगी तो आप यहाँ पर 26/7/2023 दिन के 2 बजे तक आप हमें बता सकते हैं इसके रिगार्डिंग में, ठीक है। तो क्या हुआ, यहाँ पर बोर्ड ने क्या किया, बाद में रिसीव किया कुछ कैंडिडेट से, आ, मतलब कुछ ऑब्जेक्शंस जो हैं कुछ कैंडिडेट से बोर्ड ने रिसीव किया है ना। रिसीव करने के बाद इन्होंने एग्जामाइन किया, उसको चेक किया और फिर उसके अकॉर्डिंग में बोर्ड कहता है कि उसके अकॉर्डिंगली फिर इन्होंने क्या किया है, एक updated merit list, updated rank wise merit list इन्होंने तैयार की। और वो जो लिस्ट है दोस्तों वो यहाँ पर इस नोटिफिकेशन के एनेक्सर ए और एनेक्सर बी में इन्होंने यहाँ पर जो है वो यहाँ पर अटैच की है एक तरह से। अभी मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा दोस्तों, इसी नोटिफिकेशन के एनेक्सर ए और एनेक्सर बी में, बी में एक अपडेटेड जो है लिस्ट इन्होंने यहाँ पर अटैच की है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा है, फर्दर इन्होंने लिखा है कि जो रिजर्व कैटेगरी वाले कैंडिडेट्स थे दोस्तों, जिन्होंने मतलब जो यहाँ पर फेल हुए हैं अपनी डेफिशिएंट रिजर्व कैटेगरी सर्टिफिकेट जो रहती है, रिजर्व कैटेगरी सर्टिफिकेट को सबमिट कराने में दोस्तों वो यहाँ पर फेल हुए हैं, जो डेट मेंशन की है इस डेट तक 26/7/2023 तक अगर वो फेल हुए हैं तो उनको ट्रीट कैसे किया है, ओपन मेरिट में ही उनको ट्रीट किया गया है, ठीक है।
अब नीचे यहाँ पर डेट लिखी है। अब कौन सी डेट लिखी है, यहाँ पर नीचे ये लिखते हैं it is further notified for information of all the eligible candidates, यानी सभी एलिजिबल कैंडिडेट्स को ये इन्फॉर्म करते हैं बोर्ड वाले कि भाई जो online choice filling रहेगी M D, M S, P G D और एम डी एस कोर्सेज के लिए, वो यहाँ पर रहने वाली है 9 अगस्त 2023 से लेकर 11 अगस्त 2023 रात के 12 बजे तक। आप यहाँ पर ऑनलाइन चॉइस जो है वो फिल कर सकते हैं। फिर नीचे लिखा है दोस्तों, नीचे क्या लिखा है कि जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं उनको एडवाइस की जाती है कि आप यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस को पहले अच्छे से रीड कर लीजिए दोस्तों, जो कहाँ पर आपको मिलेगा, ई इंफॉर्मेशन ब्रोकर केयरफुली, वो आपको रीड करनी है दोस्तों इंस्ट्रक्शन जो यहाँ पर ई इंफॉर्मेशन ब्रोकर में लिखी होगी। ऑनलाइन चॉइस फिल करने से पहले पहले आपको इंस्ट्रक्शंस को रीड कर लेना है, जो कि आपको दोस्तों कहाँ पर मिलेगा ये इन्फॉर्म ई इंफॉर्मेशन ब्रोक्योर, तो ये आपको वेबसाइट मिलेगा, ये जो jkbopee की वेबसाइट है वहाँ पर जाकर ये आपको मिल जाएगा। ठीक है, फिर नीचे लिखा है कि ऑनलाइन चॉइस फिल करने से पहले पहले, यानी ये ऑनलाइन चॉइस जो है इसका प्रोसेस स्टार्ट होने से पहले पहले आपको सीट मैट्रिक्स जो होगा इन कोर्सेज के लिए वो अवेलेबल हो जाएगा। कहाँ पर? ऑफिशियल वेबसाइट जो बोर्ड की है वहाँ पर आपको सीट मैट्रिक्स भी मिल जाएगा। ठीक है, तो मैं होप करता हूँ दोस्तों कि मैंने आपको ये सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर कर ली होंगी, आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गया होगा। So thank you very much.